जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 मार्च और 24 मार्च के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए ये दोनों दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे, क्या योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपका परिवार, आपका व्यापार, आपकी नौकरी, दुकान, आपका करियर, आपके शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रेम संबंध, पारिवारिक जीवन सभी के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले तो आपसे निवेदन है कि जो नीचे लाल बटन है सब्सक्राइब का, उसको प्रेस कर दें और उसके बराबर में जो घंटी का बटन है उसको ज़रूर दबाएं। इससे हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंचेगी। तो चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि है, क्या नक्षत्र और क्या योग बनेंगे। तो 23 मार्च की बात करते हैं। कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि दोपहर बारह बजकर तीस मिनट तक बनेगी, उसके बाद अमावस्या लग जाएगी। पूर्व भाद्रपद नक्षत्र रहेगा और शुभ नाम का योग बनेगा। ये सोमवार का दिन है। जो सूर्य है वो मीन राशि में है, चंद्रमा शाम साढ़े छः बजे तक कुंभ राशि में रहेंगे, उसके बाद मीन राशि में प्रवेश करेंगे। 24 मार्च की बात करते हैं। कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है जो कि दो बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगी और इस दिन रेवती नक्षत्र और शुक्ल नाम का योग है। ब्रह्म नाम का योग भी बनेगा ढाई बजे के बाद। और ये देखिए मंगलवार का दिन है, सूर्य मीन में और चंद्रमा भी मीन में है, तो यहाँ सूर्य और मीन की युति भी हो रही है मीन राशि में। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। इसी के आधार पर हम जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे रहने वाले हैं। दोस्तों ये जो राशिफल है ये लग्न और चंद्र पर आधारित है और कन्या राशि की हम बात कर रहे हैं। तो कन्या राशि के लोगों के लिए ये दोनों जो दिन हैं, इन दो दिनों में दो भाव सक्रिय रहेंगे, छठा और सातवां भाव, क्योंकि चंद्रमा कुंभ और मीन राशि में होंगे जो आपके छठे और सातवें भाव के हैं। उसी के अनुसार जो आपकी दिनचर्या है वो परिवर्तित होगी, वो बदलेगी। और साथ ही देखिए जो 24 मार्च का दिन है, अमावस्या का दिन है, अमावस्या तिथि है और ये जो तिथि होती है ये बहुत ही खास मानी जाती है अमावस्या तिथि। इस दिन का उपाय हम आपको वीडियो के अंत में बताएंगे अमावस्या का, लेकिन सबसे पहले हम जान लेते हैं ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। तो 23 मार्च की बात करते हैं। चंद्रमा आपके छठे भाव में होंगे। छठा भाव रोग का भाव होता है, शत्रु का भाव होता है, और लेकिन यहाँ चंद्रमा जो बैठे हुए हैं तो यहाँ देखिए जो कुंभ राशि है वहाँ बुध भी विराजमान है अभी, और यहाँ चंद्रमा के साथ आने से स्थितियाँ बहुत अच्छी भी रहेंगी और कुछ जगह सावधानी भी रखनी होगी। एक तो आपको इस दिन इन उन चीज़ों का महत्व देना होगा, उन चीज़ों को महत्व देना होगा जो सच में आपके लिए महत्वपूर्ण है जीवन में।
आपको अपने परिवार, अपने दोस्त और काम के बीच में संतुलन बनाकर रखना होगा। कभी-कभी आपको ये लगेगा कि हर काम में सही संतुलन ना बन पाने के कारण आपकी प्राथमिकताएँ पूरी नहीं हो पाएँ, या कुछ मुद्दों को लेकर आज आप काफ़ी सोच विचार भी कर सकते हैं। योजना बनाएँ तो आपके दिमाग में स्पष्टता आएगी। देखिए, ये समय ऐसा भी हो सकता है कि आपका, आप घर पर रहकर इस समय को बिताना चाहें, और ऐसा भी हो सकता है कि आप अपना नौकरी पर जाएं, कार्यक्षेत्र, अपने बिजनेस में जाएं, जो भी आप काम करते हैं। तो जैसा भी हो, अगर आप अभी घर पर हैं तो परिवार के साथ वक्त बिताने का ये एक बहुत अच्छा मौका आपको मिला है, क्योंकि काम की वजह से, अधिक काम होने की वजह से परिवार के साथ जो वक्त बिताने का मौका कम मिलता है, आपके लिए ये एक सुनहरा अवसर है अपनी सभी जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए। तो ये समय होगा, आप अपनी संतान के साथ अच्छा वक्त बिता पाएंगे, उसकी हर चीज़ पर आप ध्यान दे पाएंगे, अपने माता-पिता के साथ अच्छा आप जो व्यवहार है वो कर पाएंगे, उनके साथ अच्छा वक्त बीतेगा, कुछ बातें करेंगे, तो काफ़ी अच्छा है। हर चीज़ का महत्व आपको समझना चाहिए। अगर घर में हैं तो इस मौके का पूरा फ़ायदा उठाएं, परिवार वालों से बातें करें, घुल मिल कर उनके साथ रहें। जीवन साथी की बातों को समझने का मौका आपको मिलेगा। तो जो भी स्थितियां हों, जैसी भी स्थितियां हों, चाहे कार्यक्षेत्र से जुड़ी हों, चाहे परिवार से जुड़ी हों, हर चीज़ को महत्व आपको देना होगा। आपको बेहद अच्छा लगेगा इन सभी चीज़ों को, इन सभी चीज़ों के बारे में काम करके। अगर आपके हम करियर की बात करें तो देखिए, आपका जो काम है वो आपको ऐसा प्रतीत होगा कि जिस दिशा में आप लेकर जा रहे थे उस दिशा में नहीं जा रहा है, तो आप परेशान बिल्कुल भी ना हो, क्योंकि कुछ भी स्थिति होती है, देखिए एक जीवन की सच्चाई होती है कि हमारे जीवन में कभी अच्छा घटित होता है, कभी अच्छा नहीं घटित होता है। तो ऐसी स्थिति में आपको धैर्य से काम लेना चाहिए। जो बदलाव होंगे वो अच्छे के लिए ही होंगे। आपने जो अपनी पंख फैलाने, उड़ने के लिए फैलाए हैं वो ज़रूर उड़ेंगे और आप कामयाब भी होंगे। इस समय आप अपना काम बदलने के बारे में भी विचार कर सकते हैं। तो आपको अपने काम की तरफ अपना रुझान बढ़ाना होगा। बदलने से अच्छा है आप उस पर थोड़ा सा ध्यान और दें और धैर्य बनाकर चलें, तो उसमें आपको प्रॉफिट ज़रूर देखने को मिलेगा। वित्तीय स्थिति की बात करें, व्यापार की बात करें, तो देखिए यहाँ जो स्थिति है वो छठे भाव में है। तो एक तो इस दिन आपको थोड़ी सावधानी रखनी होगी, शत्रुओं से थोड़ा सा सावधान रहना होगा। अगर आप ऑफिस जाते हैं, घर में रहेंगे तो स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा, बाहर भी रहेंगे तो भी स्वास्थ्य के प्रति तो आपको सचेत रहना ही होगा, क्योंकि अगर स्वास्थ्य अच्छा है तो पारिवारिक ज़िंदगी भी अच्छी है और कार्यक्षेत्र आपका काम भी अच्छा है। स्वास्थ्य बिगड़ गया तो दोनों ही चीज़ों में नहीं आप कुछ कर सकते हैं। तो स्वास्थ्य का ध्यान रखें, परिवार के स्वास्थ्य का भी और अपने बच्चों के स्वास्थ्य का भी।
अब हम जानते हैं 24 मार्च की बात। तो देखिए 24 मार्च ये दिन चंद्रमा आपके सातवें भाव में होंगे। दाम्पत्य जीवन खिलखिलाकर बाहें पसार कर आपका स्वागत करेगा। बहुत अच्छा सामंजस्य परिवार वालों के बीच आप बिठा पाएंगे। उनके बीच में आप खुद को काफ़ी सुरक्षित भी महसूस करेंगे और काफ़ी खुशनुमा भी महसूस करेंगे। ये वक्त करियर की दृष्टि से देखा जाए तो देखिए, जो अगर आप व्यापार करते हैं, साझेदारी में कोई बिजनेस करते हैं, पूंजी निवेश करना चाहते हैं तो उसके लिए अच्छा दिन है। आप पूंजी निवेश कर सकते हैं। फिर भी यहाँ आपको काफ़ी बुद्धिमानी से काम करना होगा। काफ़ी शोध पहले आप कर लें। जब आप अगर आप कुछ निवेश करना चाहते हैं तो जहाँ निवेश करना चाह रहे हैं उसके बारे में हर पहलू पर ध्यान दें, अच्छे से सोच विचार कर करें। किसी की बातों में आकर बिल्कुल भी निवेश नहीं करना है। कई बात कई बार ऐसा होता है कि बातें जो ऊपर से अच्छी लगती हैं असल ज़िंदगी में वो अच्छी नहीं होती हैं। इसीलिए किसी की बातों में ना आकर खुद से शोध करके आप निवेश करें। आप अपने अगर कम काम से परेशान हैं कि काम भी कम चल रहा है और लाभ भी नहीं हो रहा है, तो देखिए आप उसमें कुछ बढ़ा सकते हैं, आप कुछ इंक्रीमेंट कर सकते हैं कि किस तरह से कुछ ऐसी योजनाएं बना सकते हैं अपने साथी के साथ, अपने दोस्त के साथ, किसी ऐसे काम करने वालों के साथ मिलकर, जिससे आपको आगे बढ़ने के मौके मिलें और काम को ठीक तरह से करने का आपको कुछ ऐसी कुछ योजनाएं आपको मिल सकें। तो बातों को करने से, लोगों के साथ शेयर करने से आपको पता चलेगा कि आप किस तरह से अपने व्यवसाय के लिए एक अच्छा आधार तय कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं। तो इन चीज़ों पर आपको ज़रूर ध्यान देना चाहिए। बाकी देखिए, इस समय आप अपने प्रियतम के साथ खुशीपूर्वक रहेंगे और ऐसा भी हो सकता है कि आपके प्रियतम से अगर आप प्रेम संबंध में हैं तो उससे मिलना भी ना हो तो फ़ोन पर आप कनेक्ट रह सकते हैं। कोई बाहरी व्यक्ति आपके रिश्ते में हस्तक्षेप ना करे, इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि मामला आसानी से बिगड़ सकता है। कोई परेशानी है, किसी तरह की नोकझोंक चल रही है तो स्वयं ही निपटाएं तो अच्छा है, किसी तीसरे को बीच में ना लें तो अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य के रूप से देखा जाए तो स्वास्थ्य रूप से ये समय अच्छा रहेगा। शारीरिक रूप से आप खुद को ठीक ठाक महसूस करेंगे, स्वास्थ्य अच्छा होगा, खान पान में सुधार होगा, व्यायाम भी आप करेंगे। व्यायाम करने के लिए अभी आप थोड़े दिन ध्यान रखें, घर पर ही व्यायाम करें, जिम ना जाएं, बाहर पार्क में भी ना जाएं तो अच्छा रहेगा। और अगर आप बुज़ुर्ग हैं, यानी सिक्सटी अबव हैं, साठ साल से ऊपर के व्यक्ति हैं, तो बिल्कुल भी बाहर निकलना आप अवॉइड करें तो बहुत अच्छा होगा। स्वास्थ्य संबंधी जितनी भी क्रियाएं होती हैं, आप योग करना चाहते हैं, वो आप घर में बैठ कर करें।
तो सभी उचित निर्णय अगर आप सही समय पर लेंगे तो लाभदायक होगा। देखिए 24 मार्च का दिन जो है अमावस्या का दिन है, जो कि पितरों के तर्पण करने के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। लेकिन इस दिन एक ऐसा उपाय है जो आपको ज़रूर करना चाहिए। आपको एक नारियल लेना है, जो सूखा नारियल होता है पूजा के लिए, उस नारियल को आपको लेना है और उसे अपने सिर के ऊपर से सात बार आपको उतारना है और उसे सात बार अपने ऊपर से उतार कर आपको वो बहते जल में प्रवाहित कर देना है। देखिए, ये जो एक उपाय है अमावस्या के दिन, आपको प्रत्येक अमावस्या के दिन अगर करें तो बहुत ही शुभ रहेगा। इससे एक तो आपके ऊपर किसी भी तरह की नज़र, किसी भी तरह का दोष, शनि दोष, राहु का, केतु का, जो भी हो वो समाप्त होता है। और अगर वो समाप्त होता है तो आपका जो काम में रुकावटें हैं, जो किसी की नज़र लग जाती है, वो जो रुकावटें हैं वो ख़त्म होंगी। तो इस उपाय को आप अमावस्या के दिन ज़रूर करें। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।